आज हम बात करेंगे Equationsofmotion के बारे में। तो सबसे पहली बात, आप Equationsofmotion कब लगा सकते हो, वैलिड कब है? जब आपका एक्सेलरेशन जो हो वो कांस्टेंट होना चाहिए। एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा तभी आप Equationsofmotion लगा सकते हो। और Equationsofmotion की मदद से आप देखो क्या-क्या निकाल सकते हो। इनिशियल वेलोसिटी u निकाल सकते हो, फाइनल वेलोसिटी v निकाल सकते हो, एक्सेलरेशन a निकाल सकते हो, टाइम t निकाल सकते हो, डिस्प्लेसमेंट s निकाल सकते हो। तो क्वेश्चन कैसा आएगा? क्वेश्चन आपका आएगा, जब भी आएगा तीन चीज़ क्वेश्चन में दे दिया जाएगा, तीन टर्म दे दिया जाएगा और आपसे चौथा टर्म पूछ लिया जाएगा। तो देखो कैसे हम इस्तेमाल करेंगे। हमारे पास Equationsofmotion तो बहुत है, लेकिन पता नहीं चलता है कब हम कौन सा Equationsofmotion लगाएं। तो उसके लिए देखते हैं, हमारा Equationsofmotion में सबसे पहला जो है वो होता है v is equal to u plus a t, दूसरा है v square is equal to u square plus two a s, तीसरा है s is equal to u t plus half a t square. और ये तीन, यहाँ तक तीन वाला, यहाँ तक तीन जो है, तीन Equationsofmotion मेन है, ठीक है, तीन Equationsofmotion यहाँ तक मेन है। अब ये दो भी आप याद रख लेना, s is equal to v t final velocity into time minus है, यहाँ पे देखो माइनस है, minus half a t square, और उसके बाद एक s is equal to u plus v by two into time, ठीक है। ये पांच आपको Equationsofmotion याद करना है। अब देखो लगाना कैसे है, देखो पहला देखो कुछ गौर करो, पहले में क्या है, v is equal to u plus a t, यहाँ पे कुछ देखो क्या मिसिंग है, पांच में से, पांच टर्म में से मेरे से क्या मिसिंग है। तो यहाँ पे कहीं पे भी देखो डिस्प्लेसमेंट का कोई बात नहीं हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट नहीं आ रहा है। तो ऐसा क्वेश्चन जिसमें आपसे डिस्प्लेसमेंट के बारे में बात नहीं किया जाएगा, मतलब आपको v u a t ये सब दिया रहेगा, मतलब तीन टर्म क्वेश्चन में दिया होगा और एक टर्म आपसे पूछ रहा होगा और डिस्प्लेसमेंट का कोई भी बात नहीं हो रहा होगा, तो ये फॉर्मूला लगा दोगे v is equal to u plus a t, वहाँ से क्वेश्चन बनेगा। अब इसमें देखो v square is equal to u square plus two a s, तो इसमें क्या नहीं दिख रहा है, हमारा टाइम नहीं दिख रहा है। क्वेश्चन में जब भी टाइम के बारे में कोई बात नहीं हो रहा होगा, टाइम के बारे में बात नहीं हो रहा होगा, तो आप क्या लगाना, ये वाला फार्मूला लगाना, v square is equal to u square plus two a s. तीसरा s is equal to u t plus half a t square, u initial velocity into time plus half a t square. तो इसमें देखो क्या नहीं दिख रहा, इसमें फाइनल वेलोसिटी v नहीं दिख रहा। जब भी क्वेश्चन में आपको फाइनल वेलोसिटी के बारे में कुछ नहीं दिया होगा, फाइनल वेलोसिटी का जिक्र नहीं है, तो आप ये फार्मूला लगाना s is equal to u t plus half a t square. चौथा देखो s is equal to v t, final velocity है यहाँ पे, यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी था और यहाँ पे माइनस लगा हुआ है, ठीक है। ये फार्मूला लगाना s is equal to v t minus half a t square. तो इसमें देखो इनिशियल वेलोसिटी u के बारे में कुछ नहीं बात कर रहा है। जब भी क्वेश्चन में इनिशियल वेलोसिटी u के बारे में बात नहीं कर रहा होगा जब, तब आप Equationsofmotion ये वाला लगाना s is equal to v t minus half a t square. Last क्या है, s is equal to initial velocity plus final velocity divided by two into time. ये फार्मूला तब लगाना जब आपके पास, जब एक्सेलरेशन के बारे में कुछ नहीं बोला गया हो क्वेश्चन में, तो आप लगा देना s is equal to u plus v by two into time. तो ये पांच Equationsofmotion अगर आपको याद रहेगा तो आप कोई भी क्वेश्चन बना के अपना चार नंबर, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर जितना लेना हो लेके चले जाना अपने जेब में।